नमस्कार स्वागत आप सुभी का आप देख रहे हैं न्यूज 18 मद्रप्रदेश 36 गर्ड मैं हूँ अपर नामाजम वक्त MP अब तक का हो गया है सबसे पहले बात करते हैं नागरिक्ता आविदन की जिहां मोखिवंत्री डॉक्टर मोहन यादर ने मध्रप्रदेश नागरिक्ता संशोधन अधिनियम CAA के तहत राज्य के प्रथम तीन आविदकों को भारतीय नागरिक्ता का प्रमाण पत्र प्रदाम किया इनमें से एक बांगलादेश और दो पाकिस्तान से भारत आये थे CM डॉक्टर मोहन यादर ने कहा कि CAA के तहट तीन लोगों को नागरिक्ता दी गई है इनमें से दो पाकिस्तान से और एक बांगलादेश ने हैं मुझे खुशी है कि वो अपना धर्म बचाने के लिए भारत आये हैं अगर उन्होंने धर्म परिवर्तन किया होता तो वो अपने अपने देशों में रह सकते थे बतादे की भारत सरकार ने साल 2019 के दिसंबर में बांगलादेश पाकिस्तान और अफगानिस्तान से धार्मिक उत्पिरन की वजह से 31 दिसंबर 2014 को यह से पहले आए हिंदू, सिख, जैन, बौध, पार्सी और इसाई समुदाय के लोग अपने अपने देश में आते हैं इतने बड़ा काम किया था की सीम ने मांग की, साथी सीम ने लोकसभा में सेंगोल विवात को लेकर विपक्ष पर भी हमला बताते हुए इससे संस्कृति का अपमान बताया बड़े दुरभागे के साथ केना पड़ रहा कांगरेस हमेशा चुनाओ के समय का अलग रोल में रहती है और चुनाओ के बाद असली चरीत लाती है सेम पित्रदा के माद्यम से भारत के विविन्न प्रांतों में रहने वाले इस्थानी रहवासियों को खास करके आदिवासी अंचल के लोगों का अपमान का घूट पीना पड़ा था और कितना सर्मना के स्थिति का वयान उनका था और कांगरेस ने कहा था हमारा कोई लेने देना नहीं और कांगरेस ने उनको अपने पार्टी से बाहर कर दिया और जैसे चुनाओ निकल गया कांगरेस अपने वादे से मुकर गई दुरभागी के साथ कहना पड़ रहा कि भारती मान बिन्विवों पे जिस पे अपनी देश की संस्कृति का हमेशा गर्व और गोरों का अनुभव आता है तमिल संस्कृति के माध्यम से हमारे अपने ऐसे सभाइस्थल जहां पर विचारों की अभियक्ति होती है और लोकतंद का सम्मार होता है उस स्थान पर सिंगोल रख करके और पवित्र बनाने का काम मानी प्रदान मंत्री जी के द्वारा हुआ था लेकिन कुछ असमझ लोग जिनको इस बात की समझ नहीं है कि वो है क्या ये हमेशा भारती संस्कृति का अपमान करते है मध्यप्रदेश में परिवर्न विभाग के आदेश पर स्यासी बवाल हो गया है परिवर्न विभाग के आदेश पर नेता प्रतिपक्ष उमंग सिंगार ने निशाना साथा उमंग सिंगार ने कहा कि आदेश के बाद साफ है कि चेक पोस्त पर वसूली हो रही है ये पैसा कहां जा रहा है सरकार जबाद के कि सरकार के अधिकारी अगर इस पकार के आदेश जारी करें तो मदब यह सपस्ट है कि सरकार के अधिकारी की नजर में सामने के गोटाले चल रहे है चेक पोस्ट पर प्राइवेट के करमशारी काम कर रहे है किस के लिए कर रहे है किस के लिए चंदा एक अगटा कर रहे है क्य जब शिवराज जी के समय उन्हें टोल के लिए लेटर लिखा था कि उसको ने खतम किया जा आज तक टोल क्यों नी खतम हुए कि अवेद वसूली का धंदा सरकार के अधिनेस्त में हो रहा है तो इसमें कोन लोग लिपते इसमें कारवाई होना जी लोगसबा चुनाओ में मध्यप्रदेश की सभी सीट गवाने के बाद अमरवाडा का विधान सभा उप्चनाओ कॉंग्रस के लिए साक का सवाल बन गया है कॉंग्रस की कोशिश है कि अमरवाडा जीत कर कारेकरताओं को बूस्ट किया जाए लिहाजा प्रदेश अध्यक्ष जीतू पटवारी खुद अमरवाडा में डेरा जमाय हो हैं कॉंग्रस दावा कर रही है कि वो पूरे दमखम के साथ चुनाओ लड़ रही है वहीं बिजेपी का कहना है कि जीतू पटवारी को छोड़ कर कोई भी बड़ा नेता अमरवाडा में प्रचार के लिए नहीं जा रहा ताकि हार का ठीकरा पटवारी पर फोड़ा जा सके अमरवाडा में बिजेपी ने कमलेश शा तो कॉंग्रस ने दीरंचा इनावती को प्रत्याशी बनाया है जबकि देवरावन भलावी जीजीपी उम्मीदवार है पुद्री में शिवरास सिंग के केंदर में जाने और विजेपूर बीना में कॉंग्रस विधायकों के दल ब अमरवाडा का चुनाव जीतू पटवारी जी के सशक्त मेत्रित हमारे सभी वरिष्ट निताओं के मार्क दरशन में जबर्दस तरीके से लड़ा जाएगा और जीता जाएगा अमरवाडा उप्चुनाव में हार सुनिष्चित देकर कॉंग्रेस के सभी बड़े निता चाह चुनाव परचार करते हुए दिख रहे हैं सभी नेता चाहते हैं कि हार का ठीकरा अकेले जीतू पटवारी के ऊपर खबर टीकमगर से है जहां जिला पंचायत की बैठक में टीकमगर और जतारा के विधायक नाराज हो गए बैठक का कॉंग्रेस के विधायकों ने विरोध किया दरसल कुर्सी नहीं मिलने पर टीकमगर और जतारा के विधायक नाराज हो गए और बैठक छोड़कर चले गए विधायक ने बेज़ती करने का आरोप लगाया और कहा कि वो ये मुद्धा विधान सम्हा में उठाएंगे अब बात नर्सिंग कॉलेज घोटा लेकि जिसमें इंदोर के नौ डॉक्टर्स की विभागे जांच होगी MGM Medical College में सभी डॉक्टर्स तैनात हैं 15 दिन के भीतर दोशी पाए जाने पर करवाई हो सकती है तो जिन डॉक्टर्स पर जांच किया अचे उन डॉक्टर्स के नाम आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख पार है डॉक्टर भावना का नौजिया नौ डॉक्टर्स में ये भी शामिल डॉक्टर कृष्णा पिल्लाई नर्सिंग कॉलेज कुटाला मामले में विभागी जांच के आदेश लिए गए डॉक्टर हिल्दा डेविट तमाम ये वो डॉक्टर्स जांच की दाएरे में हैं अब बात सिवनी की जहां गौवन्श हत्याकान मामले में पुलिस ने अब तक 22 आरोपियों को अरेस्ट किया है पुलिस ने इन आरोपियों को कोट में पेश किया जहां से इन्हें जेल भेज दिया गया है मंदस्तोर इस्थित शिवना नदी में मास्क की टुकड़े फेके जाने को लेकर हिंदुवादी संगठनों ने नाराज की जाहर की है नाराज बीएचपी बजरंगल के साथी तमाम संगठनों ने एसपी कारले के सामने नारेबाजी की और एसपी को ग्यापन सौप कर दोशों के खिलाब कारवाई की मांगी है जिस पर एसपी गौतन सोलंकी ने जांच के बाद कारवाई का भरोसत लिया उसमें फेका जाएगा नगरपालिगा ने इसकी बहुत बढ़िया व्यवस्ता करी थी उसके बाद भी हिंदू समाज की धार्मीत भावनाओं को ठेस पहुचाने के लिए उस जिस चेत्र में यह फेका था उसी जगह का हम सब नगरवासी जल पानी पीते हैं भगवान के इसमें घाना प्रभारी को जांच के आदे दिये इसमें सच सक करवई की जाती है खबर ग्वालियस से है जहां अतिकरमन हटाने की दौरान बवाल हो गया यहां नगर निगम कर्मचारी को होटल संचालक ने थपड़ जड़ दिया उसके बाद जेसीवी के सामने बैट गया और निगम की कारवाई का विरोध किया तस्वीर आपकी टीवे स्ट्रीन पर है एक तरफ असिकरमन हटाने की कारवाई करने के लिए निगम की ठीम यहां पर पहुंची थी दूसरी तरफ जो खुटल संचालक था वो काफी विरोध में था इस कारवाई के और से थपड़ जड़ दिया मंदस्वार में सेंट थामस स्कूल में एबी वीपी कारेकरताओं ने हंगामा क्या तोरफोर कर दी हंगामे और तोरफोर का CCTV फोटेज भी सामने आया है एबी वीपी के किसी कारेकरम को लेकर एबी वीपी कारेकरता सेंट थामस स्कूल गए थे जहां सेंट थामस स्कूल के पादर के बयान पर हंगामा हो गया दरसल पादर ने कहा कि कोई चात्र अपने घर से भगवा पहन कर किसी कारेकरम में जाए कोई आपत्ती नहीं है लेकिन स्कूल में केवल यूनिफॉर्म ही चलेगी यहां से कोई भी चात्र अन्य कपड़ों और भगवा में किसी कारक्रम में नहीं जाएगा हंगामे के बाद मौके पर पहुंची पुरस को सेंट थॉमस स्कूल प्रभंदन ने आविदन दिया है जो पॉलेज का पेंपलेट था जिसका हमारा प्रोग्राम है वो पेंपलेट हमने इनको दिया था लेकिन इंडा केना है कि आप लोगों ने दिलग लगा रखा है हम इस परंपरा को नहीं बानते हैं और अगर इस तरीके के अगर कोई आपको वात चन्नी है तो आप नहीं आज करते हो कम उसमें विल्कुल आपका साथ नहीं देंगे तीन लोग मेरे दफ्तर में आए और उनका कहना था है कि नाव जूलेज को एक खारिकरम आया जो होने वाला है यह भी पी दुआरा